हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल विजन स्टडी आईक्यू में। तो हम लोग नई वीडियो सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं, वीडियो लेक्चर सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं फॉर जनरल स्टडीज़, जिसमें आपको MPSC Civil engineering जो प्रिलिमिनरी एग्जाम होने वाली है उसके लिए जनरल स्टडीज़ के लेक्चर्स मिलेंगे। और सिर्फ इसके लिए ही ये इंपॉर्टेंट नहीं है, सिर्फ इस एग्ज़ाम के लिए, अदर एग्ज़ाम जो होते हैं, एवरी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम, कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम हो उसमें general studies maximum competitive exams में होता ही है, तो उन सब के लिए ये वीडियोस हेल्पफुल रहेंगी। तो चलिए वीडियो के स्टार्ट करते हैं। सो, इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं इंडियाज Five Year Plan, पाँच साल का प्लान क्या है इंडिया का। Each and everything will be explain in this video. मैं हर टॉपिक आपको एक्सप्लेन करूंगा कि Five Year Plan क्या होता है, उसको कौन मॉनिटर करता है, उसमें टोटल अभी तक कितने फाइव ईयर प्लान्स हुए हैं, ये सब हम लोग इस वीडियो में देखने वाले हैं। वीडियो सीरीज जो है वन बाय वन मैं एक एक सीरीज में आपको एक एक प्लान बताता जाऊंगा। इस वीडियो में हम लोग सिर्फ फर्स्ट Five Year Plan देखेंगे और उसका इंट्रोडक्शन देखेंगे कि Five Year Plan एक्चुअली है क्या, उसको कौन मॉनिटर करता है। तो सबसे पहले let's see why it was needed, इसकी ज़रूरत क्यों थी Five Year Plan की। अब हुआ क्या, जब इंडिया को इंडिपेंडेंस मिला इन 1947, तो इंडिया का जो इकोनॉमी था वो बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हो चुका था। ब्रिटिश ने क्या किया था, जब यहाँ पे वो लेफ्ट किया उन्होंने इंडिया को, तो उसमें इंडिया की हालत बहुत खस्ता थी इन टर्म्स ऑफ इकोनॉमी। तो हमारे जो मिनिस्टर्स थे, हमारे जो पॉलिटिशियंस थे, उन्होंने ऐसा डिसाइड किया कि क्यों ना हम लोग कुछ प्लान करें for the development of the our country India के लिए। तो उन्होंने क्या किया कि हम लोग ऐसा करते हैं, हर पाँच साल का हम लोग प्लान करके रखते हैं कि अपने को अल्टीमेटली क्या करना है, we have to develop the Indian economy and we will develop this Indian economy in terms of five years. पाँच साल के टर्म्स में हम लोग क्या करेंगे, उसको, इस इंडियन इकोनॉमी को बेहतर बनाने की कोशिश करेंगे। अब इंडियन इकोनॉमी को अगर बेहतर बनाना है तो उसमें एक कंसेप्ट आता है आपका जीडीपी, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट। वो क्या है वो भी हम आगे की वीडियोस में देखेंगे, बट बस इतना याद रखो, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट जो है उसको भी हमको बढ़ाना था अल्टीमेटली। और बहुत सारे ऐसे पॉइंट्स थे जो हमको कवर करना थे। फॉर एग्जांपल एग्रीकल्चर में अगर कुछ नीड है कि अभी मान लो पहला ट्वेंटी ईयर प्लान था फॉर एग्जांपल, तो उसमें अगर किसी को लग रहा है कि एग्रीकल्चर में बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट की ज़रूरत है तो एग्रीकल्चर पर फोकस किया जाएगा।
अगर बाद में के twenty year five year plan में ऐसा मालूम हुआ या ऐसा लगा कि टेक्नोलॉजी के फील्ड में हमको ग्रोथ करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, तो उस पर ज़्यादा फोकस किया जाएगा। तो हर एक प्लान जो था five year plan, उसमें कुछ ना कुछ उसके ऑब्जेक्टिव्स थे, कुछ प्लान किया गया, एज द नेम सेज, कुछ प्लान उसमें किया गया और वो अल्टीमेटली उसमें हम लोगों ने क्या किया कि ये प्लान्स हमको अचीव करना है, ऐसा इसका टारगेट बना दिया, कुछ टारगेट्स हमने सेट कर दिया। सो, उसके लिए हमने कमीशन बना दिया और उसका नाम था प्लानिंग कमीशन। तो याद रखो, अगर वो कोई भी एग्जाम में, not only in MPSC civil engineering but also in other exams, अगर प्लानिंग कमीशन के बारे में पूछा गया, what is planning commission, that we will see, but planning commission was set up in March 1950। कब सेटअप किया गया वो? It was set up in March 1950, ठीक है। अब और एक उसमें इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि Jawaharlal Nehru was the first chairman of the planning commission. Very important question, see this. हाँ, कौन था फर्स्ट चेयरमैन प्लानिंग कमीशन का? Pandit Jawaharlal Nehru was the first chairman of the planning commission, ठीक है। और उसके बारे में देखेंगे हम लोग। तो मैंने बोल दिया ना, उसको मॉनिटर कौन करेगा फिर? हमने खास कमिटी अगर बनाया है, हमने प्लानिंग कमीशन ऑफ इंडिया को अगर बनाया है, तो वो किस लिए बनाया था हमने? फॉर five year plan ना। सो five year plan जो था उसका फ्रेमिंग, फ्रेमिंग मतलब उसके क्या क्या ऑब्जेक्टिव्स होना चाहिए, उसको कैसा एग्जीक्यूट करना है। सिर्फ ऑब्जेक्टिव और प्लान करके तो नहीं, कुछ नहीं होगा ना, उसको हमको एग्जीक्यूट भी करना पड़ेगा, तो उसका एग्जीक्यूशन कैसा होगा वो, उसको मॉनिटर भी करना पड़ेगा कि whether we are going as per our plan और नॉट, वो भी हमको देखना पड़ेगा। तो ये सब चीजें करने का काम कौन करता था? प्लानिंग कमीशन ऑफ इंडिया, ठीक है। So as I told you कि planning commission was set up in March 1950 and the draft of first five year plan was published in July 1951। जो पहला five year plan था उसका ड्राफ्ट कब पब्लिश हुआ? याद रखो जुलाई 1951 में। और उसका अप्रूवल कब मिला हमको? दिसंबर 1951 में। You have to remember this. First five year plan जो था उसका ड्राफ्ट कब पब्लिश हुआ? It was published in July 1951 and it was approved in December 1951, ठीक है। एंड अब इसमें कुछ हमको चेयरमैन असाइन करना पड़ेगा, उसके जो वर्किंग मेंबर्स है वो असाइन करना पड़ेगा। तो अदर मेंबर्स को छोड़ दो, बस इंपॉर्टेंट याद रखो कि प्राइम मिनिस्टर जो था, प्राइम मिनिस्टर जो थे हमारे, he was appointed as ex officio chairman. Chairman के तौर पर किसको अपॉइंट किया गया? प्राइम मिनिस्टर को। और the commission has nominated deputy chairman who has rank of cabinet minister. और डेप्यूटी चेयरमैन के तौर पर किसको अपॉइंट किया गया, किसको नॉमिनेट किया गया? जिसको कैबिनेट मिनिस्टर का रैंक है, उनको हम क्या कर सकते हैं, एज अ डेप्यूटी चेयरमैन हमारे प्लानिंग कमीशन में रख सकते हैं। और प्लानिंग कमीशन का क्या काम है, फाइव ईयर जो प्लान है हमारा डेवलपमेंट प्लान, उसको फ्रेम करना, एग्जीक्यूट करना और मॉनिटर करना, ठीक है। Then let's see what are the functions of planning commission of India. इसके फंक्शंस क्या है? To make assessment of the resources of the country and to see which resources are deficient. हमको चेक करना है ना, जैसे कि मैं बोला कि अगर आपको ऐसा, अ, प्लानिंग कमीशन को ऐसा लगा कि एग्रीकल्चर फील्ड में डेवलपमेंट की ज़रूरत है, तो वहाँ पर क्या क्या रिसोर्सेस मुझे लगेंगे, for so that ultimately what is the aim, we have to develop our country, we have to grow our GDP, gross domestic product. तो ये सब करने के लिए क्या-क्या असेस करना पड़ेगा, क्या-क्या रिसोर्सेस लगेंगे, ये देखने का काम किसका है, प्लानिंग कमीशन ऑफ इंडिया। और कौन से रिसोर्सेस डिफिशियंट है, मान लो कहीं आपको कोई भी एक रिसोर्स, अ, लग रहा है तो वो डिफिशियंट क्वांटिटी में है या नहीं, वो चेक करने का काम किसका है, प्लानिंग कमीशन ऑफ इंडिया का। Then to formulate the plans for the most effective and balanced utilization of country's resources. अब हमने ये चेक, ये तो चेक कर लिया कि कहाँ पे कहाँ पे रिसोर्सेस कम है, अब उन रिसोर्सेस का कहाँ पे इस्तेमाल करना है, कहाँ पे मोस्ट इफेक्टिव वे में उसको यूज करना है, कहाँ पे उसका बैलेंस यूटिलाइजेशन होना चाहिए, वो काम कौन करता है, planning commission of India. Then to indicate the factors which are hampering economic development. ऐसे कौन से फैक्टर्स है जो हमारे इकोनॉमिक डेवलपमेंट होने को रोक रहे हैं, वो चेक करने का काम भी किसका था, planning commission of India. Then to determine machinery that would be necessary for the successful implementation of each stage of plan. ऐसे कौन से मशीनरीज हमको लगेंगे, क्या-क्या लगेंगे हमको रिसोर्सेस, वो सब इंप्लीमेंट करना, उसका सक्सेसफुल इंप्लीमेंट करना हर स्टेज पर प्लानिंग के, ये किसका काम था, प्लानिंग कमीशन ऑफ इंडिया का। Then periodical assessment of the progress of the plan. हम जो हमने प्लान कर दिया ऑलरेडी के we have to grow our country, we have to grow the economy of our country, but उसका असेसमेंट प्रॉपर हो रहा है कि नहीं, उसका पीरियडिकल चेकिंग भी कौन करता था, planning commission of India. And the commission is seeing to maximise the output with minimum resources with the changing times. मतलब कम से कम रिसोर्सेज से ज्यादा से ज्यादा आउटपुट हो और कंट्री को फायदा हो, ये कर, ये देखने का काम भी कौन करता था, planning commission of India. Then planning commission has set the goal of constructing a long term strategic vision for the future. ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स इतना नहीं है, फंक्शंस स्टार्टिंग के जो फंक्शंस मैं बताया हूँ वही है। और क्या काम था उसका, देखो गोल सेट करना, ठीक है, long term goals also. It set sectorial targets and provides catalyst to the economy to grow in the right direction. ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, हाँ, देखो मैं इसको आगे भी एक्सप्लेन करने वाला हूँ। सेक्टोरियल टारगेट हम लोग करते थे, जैसा कि मैं बोला ना कि एग्रीकल्चर में कितना परसेंटेज रखना है टोटल अगर आपको expenses for so and so लग रहा है 2000 crore, 1000 crore, so out of that 2000 और 1000 crore how much will be the expenses required for the irrigation projects, how much will be the expenses that are required for the technological works और अदर वर्क्स। ठीक है, मैं वन बाय वन बात करूंगा जब हम फर्स्ट 20 ईयर प्लान देखेंगे तो तब मैं बोलूंगा आपको सेक्टोरियल टारगेट्स हमने क्या क्या रखा था। Then planning commission plays an integrative role in the development of holistic approach to the formulation of policies in the critical areas of human and economic development. पूरा उसको इंटीग्रेट करना, डेवलपमेंट कहाँ पे कहाँ पे जरूरी है ह्यूमन एरियाज में और इकोनॉमिक डेवलपमेंट में। ठीक है, अब यहाँ पर इंपॉर्टेंट पॉइंट शुरू होता है। देखो percentage GDP growth per year. अब ये क्या चीज़ है मैं आपको बताता हूँ। क्या हुआ, जब हम लोगों ने ट्वेंटी ईयर प्लान्स, वो सॉरी five year plans बनाना जब स्टार्ट किया, first five year plan, second five year plan and so on, ऐसे टोटल जितने भी प्लान्स हमने बनाए तो उसका हमने कुछ टारगेट कर दिया कि फर्स्ट प्लान जो है फॉर एग्जांपल देखो वो कब से स्टार्ट हुआ, 1951 से, और वो खत्म कब था, as it was a five year plan, तो ऑब्वियसली वो 1956 में खत्म होने वाला था। सो 1951 से हमने स्टार्ट किया और 1956 को वो खत्म हो गया। तो उसका जो टारगेट था कि हमने कंसिडर किया कि पर ईयर जो जीडीपी हमारा ग्रोथ हो वो 2.1% हो, कितना हो, 2.1% हो, और एक्चुअली हमने कितना अचीव किया उसको 3.6 अचीव कर दिया। मतलब it was a successful attempt. First जो प्लान था हमारा five year plan. Then second five year plan अब ऑब्वियसली 1956 से स्टार्ट होगा और 61 में वो खत्म हो जाएगा। उसका जो टारगेट हमने रखा पर ईयर जीडीपी ग्रोथ के लिए वो था 4.5%, बट एक्चुअल जो हम अचीव कर पाए वो था 4.27%, मतलब एक्चुअल थोड़ा कम हुआ as compare to the targeted percentage GDP growth. Then third twenty year plan 1961 से 66 तक, उसका टारगेट था 5.6, हमने अचीव किया 2.4। देखो अब यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है। हाँ, थर्ड जो प्लान था हमारा 1961 से स्टार्ट हुआ, 66 से पर खत्म हुआ, उसका टारगेट हमने सेट किया 5.6, बट अचीव कर पाए ओनली फोर, 2.4, मतलब it was a failed trial, मतलब ये फेल हो गया। इसलिए हमने यहाँ पर याद रखो थर्ड थर्ड जो हमारा प्लान था five year plan, उसके बाद एक हॉलीडे दे दिया, तो उसको क्या बोलेंगे हम लोग, प्लान हॉलीडे। कब से कब तक दिया वो, 66 से 69, ओके। और फिर फोर्थ प्लान फिर से कुछ जो भी हमने उसको चेक किया कि इसके क्या रीजंस थे कि जो हमारा थर्ड प्लान है वो फेल हो गया, इतना ज़्यादा फेल हो गया, ऑलमोस्ट 50% फेल हो गया हो, तो वो हमने चेक किया, अच्छे से स्टडी किया। और कब तक स्टडी किया, जब हमने हॉलीडे ले लिया प्लान्स का। और वो कहाँ से कहाँ तक लिया, 66 से 69 तक, याद रखो। तो वो हॉलीडे हमने ले लिया और चेक किया। Okay, then fourth plan 69 to 74, उसका था हमारा टारगेट 5.6, अचीव कर पाए 3.3, उससे थोड़ा बढ़ गया देखो। देन फिफ्थ प्लान 4.4 ही किया हमने इस बार टारगेट और 4.8 अचीव कर पाए। Then sixth plan from 1980 to 85 we targeted 5.2% of GDP growth per year और अचीव कर पाए 5.7। सेवेंथ जो प्लान था 1985 से नाइनटीन, 1990 तक, जो हमने 5% टारगेट किया था और 6% हमने अचीव किया। एट्थ जो प्लान था 1992 टू 1997, वो हमने 5.6 टारगेट किया और 6.8% अचीव किया। Similarly you can pause the video and you can check how much was the target and how much actually we achieved the target. ठीक है, अभी और एक थोड़ा सा इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं बता दूंगा, 10 तक आप लोग देख लो कि कब से कब तक था, क्या टारगेट था और क्या एक्चुअल में हमने अचीव किया। ओके, तो ऐसा ट्वेल्थ प्लान तक हम लोग आ गए। ठीक है, अभी मैं ट्वेल्थ प्लान में आपको देखो दो टारगेट लिखा हूं मैं यहाँ पर, 8.2 और 8%। ऐसा क्यों? तो उसका रीजंस मैं यहाँ पर लिखा हूं। देखो 8.2% जो था वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का डिसाइडेड था, जीओआई गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने डिसाइड किया कि 8.2 हम लोग टारगेट करते हैं। बट देखो यहाँ पर मैं क्या लिखा हूं, नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल जो था on December 27, 2012 approved a growth rate of 8% for the 12th plan. 12th plan के लिए उन्होंने क्या किया, उन्होंने 8% अप्रूव किया क्योंकि उनको एट, 8.2% जो था ना वो थोड़ा ज्यादा लग गया। और, और एक पॉइंट इसमें इंपॉर्टेंट है, देखो deputy chairman of the planning commission Montek Singh Ahluwalia has said that achieving an average growth rate of 9% in next 5 years is not possible. पहले तो हमने क्या डिसाइड किया था कि क्यों ना 9% रख दे, बट जो हमारे चेयरमैन थे, डेप्यूटी चेयरमैन प्लानिंग कमीशन के, उस टाइम पर, कौन से टाइम पर, जब ट्वेल्थ प्लान हम लोग ट्वेल्थ Five Year Plan जब डिसाइड कर रहे थे, 2012 की बात है ये, तो तब वहां पर डेप्यूटी चेयरमैन कौन था, मॉन्टेंग, अ, मॉन्टेक सिंह अहलूवालिया। ठीक है, तो ये जो थे ये प्लानिंग कमीशन के डेप्यूटी चेयरमैन थे। इन्होंने क्या बोला कि 9% जो आप लोग टारगेट कर रहे हैं ना वो पॉसिबल है ही नहीं, इतना ज्यादा मत रखो। ठीक है, so the final growth target has set by 8%। ठीक है, तो फाइनली कितना रखा गया, देखो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने बोला 8.2, नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल ने बोला 8%, अहलूवालिया जी ने क्या बोला, डेप्यूटी चेयरमैन जो थे उन्होंने बोला 9% तो पॉसिबल ही नहीं है। तो फाइनली हमने टारगेट क्या कर दिया, 8% का टारगेट हमने कर दिया।
At National Development Council meeting held in New Delhi. कहाँ पर हुई वो? न्यू दिल्ली पर हुई। ये सब पॉइंट्स इंपॉर्टेंट है, ठीक है, इसलिए मैं यहाँ पर मेंशन कर रहा हूँ। ईच एंड एवरीथिंग मैं बोला था ना आपको कवर होगा, बस इतने वीडियोस देख लिया ना आपको, इसके बाहर कुछ भी नहीं आ सकता है, ठीक है। सो वन एक वीडियो अगर आपका पूरा एक बार भी अगर आपने उसको अच्छे से देख लिया, आपके नोट्स बना लिए इससे, तो it will be more than sufficient. Okay, now we will start with first five year plan. तो अब हम लोग देखते हैं First Five Year Plan, जो कि स्टार्ट हुआ था 1951 में और खत्म हुआ था 1956 में, ठीक है। तो बात करते हैं five year plan की। First five year plan very important है, यहाँ देखो क्या है। First prime minister Pandit Jawaharlal Nehru presented the first plan to the Parliament of India on December 8 1951। याद रखो, पार्लियामेंट ऑफ इंडिया में प्रेजेंट किया था, किसने किया था? फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर ने। कौन थे? पंडित जवाहरलाल नेहरू ने। और कब किया था? दिसंबर 8 1951 में। कौन से प्लान की बात चल रही है अभी ये? First five year plan की, ठीक है, 1951 से 1956 की। Then this plan was based on the Harrod Domar model. अब ये क्या मॉडल है? मतलब ऑब्वियसली अगर कोई प्लान हम लोग बना रहे हैं तो किसी का रेफरेंस तो लेंगे ना, तो इसका इस, और ज़्यादा डीप में जाने की ज़रूरत नहीं है। बस इतना याद रखो, जो हमारा First Five Year Plan था ना, वो किस पर बेस्ड था? हैरोड डोमर मॉडल पर बेस्ड था। Very important. Okay, then the plan addressed mainly the agrarian sector, agrarian sector including the investment in dam and irrigation. Agriculture sector पर बहुत ज्यादा फोकस किया गया ये वाले प्लान में, First Five Year Plan में, जो कि स्टार्ट हुआ था 1951 में और खत्म कब हुआ था? 1956 में। ओके, तो इस पर ज्यादा फोकस किया गया, किस पर? एग्रीकल्चर सेक्टर पर। और डैम्स और इरिगेशन प्रोजेक्ट में भी हम लोगों ने क्या करा, इन्वेस्ट किया इस प्लान, मतलब First Five Year Plan में, ठीक है। So the total plan budget was 2069 crore, it was allocated to 7 broad areas. मैं बोला था ना कि अलग-अलग सेक्टर्स को हमको डिवाइड करना था, हमको फोकस करना था कि कौन सा सेक्टर कम है, कहाँ पे बजट की ज़रूरत है, कहाँ पे रिसोर्सेज की ज़रूरत है, ये सब चीज़ें हम लोगों ने देखा और 7 ऐसे ब्रॉड एरियाज को हमने डिसाइड किया, फाइनलाइज किया। तो वो 7 एरियाज कौन से कौन से थे देखो। फर्स्ट इरिगेशन एंड एनर्जी, तो टोटल जो 2069 करोड़ का जो हमारा बजट था उसमें से 27.2% हमने किसके लिए रखा? इरिगेशन और एनर्जी सेक्टर के लिए, ठीक है। Then Agriculture and community development के लिए हम लोगों ने कितना परसेंटेज रखा? 17.4% का हमने क्या रखा, बजट रखा out of this 2069 crores. Then third जो सेक्टर था हमारा वो था ट्रांसपोर्ट एंड कम्युनिकेशंस, जिसके लिए हम लोगों ने रखा 24%, इंडस्ट्री के लिए रखा 8.4%, सोशल सर्विसेज के लिए रखा 16.64%, लैंड रिहेबिलिटेशन के लिए रखा 4.1% and other sectors and services के लिए रखा 2.5%। याद रखो ये परसेंटेजेस भी इंपॉर्टेंट है, और नहीं भी याद रखा ना एटलीस्ट इतना तो याद रखो कि कितने सेक्टर्स में हम लोगों ने इसको डिवाइड किया था। फर्स्ट Five Year Plan में हमारा जो बजट था वो कितने एरिया सेक्टर्स में डिवाइड किया था? 7 सेक्टर में, इरिगेशन और एनर्जी, एग्रीकल्चर और community development, transport and communications, industry, social services, land rehabilitation and for other sectors and services. Okay, तो इन 7 सेक्टर्स में हम लोगों ने क्या किया, फर्स्ट Five Year Plan को एलोकेट किया, हमारा बजट को एलोकेट किया, ठीक है। और थोड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखते हैं फर्स्ट Five Year Plan के बारे में। The primary aim was to improve living standards of the people of India. जो प्राइमरी एम था ना हमारा फर्स्ट Five Year Plan का, वो क्या था कि लिविंग स्टैंडर्ड जो है लोगों का वो बढ़ाना है इंडिया के, ठीक है। And this was done by making the use of India's natural resources. हमारे पास जो नेचुरल रिसोर्सेस है, हमारी खुद की इंडिया की मिट्टी, नेचुरल रिसोर्सेस, मान लो फॉर एग्जांपल सन, तो सोलार एनर्जी का हम लोग यूज़ कर सकते थे, बारिश जो है रेन वाटर का, तो नेचुरल रिसोर्सेज जितना हो सके उसका यूज़ हो, इसका हमने ध्यान रखा फर्स्ट Five Year Plan में। Then target तो मैं आपको बता दिया हूँ, वो टेबल आप रेफर कर सकते हैं कि जीडीपी टारगेट कितना था 2.1% एवरी ईयर, और अचीव कितना किया हमने 3.6 हमने अचीव कर दिया, ठीक है। और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट, क्योंकि देखो ये MPSC Civil engineering का प्रीलिमिनरी का क्वेश्चन है, प्रीलिमिनरी एग्जाम का, तो ऐसा भी हो सकता है उसमें ये क्वेश्चन पूछ सकते हैं। अदर एग्जाम्स के लिए ये, ये वीडियो तो इंपॉर्टेंट है ही, बट अगर सिविल पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आपने देखा तो ये पॉइंट देखो क्या है। फर्स्ट Five Year Plan में क्या हुआ, मेरी many irrigation projects including Bhakra dam, Hirakud dam, Mettur dam and Damodar valley dams were started in first five year plan. कौन से कौन से डैम के प्रोजेक्ट्स को स्टार्ट किया हमने फर्स्ट Five Year Plan में? Bhakra dam, Hirakud dam, Mettur, Mettur dam, then Damodar valley dams. ये जो डैम्स थे हमने ये फर्स्ट Five Year Plan में स्टार्ट किया, ठीक है। और क्या किया देखो, at the end of the plan period in 1956 5 Indian Institutes of Technology, 5 IITs were started as a major technical institutions.
पांच आईआईटीज स्टार्ट हो चुके थे by the end of first five year plan, जो कि बहुत अच्छा अचीवमेंट था। तो याद रखो ये भी पॉइंट इंपॉर्टेंट है। बाय द एंड ऑफ, अगर ऐसा क्वेश्चन आता है for example, by the end of first five year plan how many IITs were started as a major technical institutions, तो कितने आईआईटीज स्टार्ट हो गए थे? Five IITs were started, okay, पांच आईआईटी स्टार्ट हो चुके थे बाय द एंड ऑफ 1956, ठीक है। Then contracts were signed to start five steel plants which came into existence in the middle of second five year plan. At least contract हमने साइन कर दिया था इस five year plan में, फर्स्ट five year plan में, क्या स्टार्ट करने के लिए? पांच स्टील के प्लांट स्टार्ट करने के लिए, ठीक है। और जो कि एग्जिस्टेंस में कब आए? जब सेकंड five year plan start हुआ ना हमारा, उसके मिडल में वो एग्जिस्टेंस में भी आ चुके थे, ठीक है। तो ये था हमारा प्लान। अब अचीव क्या क्या हुआ इसमें, सबसे मेन बात, हमने प्लानिंग तो कर दिया, अब अचीव क्या क्या हुआ? In reality GDP of 3.6% per annum was achieved. हर साल कितना जीडीपी अचीव हुआ? 3.6 हुआ, मतलब जितना हमने टारगेट किया था उससे ज़्यादा ही हुआ। फिर ये जो इरिगेशन प्रोजेक्ट थे वो तो स्टार्ट हो ही गए, मैंने तो आपको प्लान में भी बता दिया क्या क्या हुआ। Mettur dam, Hirakud dam, Bhakra dam, ये भी स्टार्ट हमने कर दिया। Rehabilitation of landless workers whose main occupation was agriculture, जो भी भटक रहे थे लैंडलेस, जिसको पास जगह नहीं थी, ऐसे वर्कर्स को हमने क्या किया, एक रिहेबिलिटेशन कर दिया, उनको प्रॉपर जगह दी, जिसका मेन ऑक्यूपेशन क्या था, एग्रीकल्चर था। ऐसे लोग भटक रहे थे आज़ादी के बाद, तो हमने उनको क्या कर दिया, रिहेबिलिटेशन कर दिया। ये फर्स्ट five year plan के अचीवमेंट्स बता रहा हूं मैं, ठीक है। Soil conservation was given importance, soil conservation को बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस हमने दिया या अच्छा सा इंपॉर्टेंस दिया। Then efforts in improving post and telegraphs, railway services, road tracks, civil aviation were taken. Efforts हमने लिया कि क्यों ना हम लोग पोस्ट और टेलीग्राफ को ज़्यादा इंपॉर्टेंस दे, रेलवे सर्विसेज को इंपॉर्टेंस दे, रोड ट्रैक्स जो है उस उसको कंस्ट्रक्ट करने में, उसको बनाने में ज़्यादा इंपॉर्टेंस दे, सिविल एविएशन को बनाने में ज़्यादा इंपॉर्टेंस दे। तो ये सब हमने एफर्ट्स लिए और इसको अचीव करने की कोशिश की। Then sufficient fund were allocated for the industrial sector. Industrial sector को ग्रोथ करने के लिए हमने, भी हमने क्या किया, सफिशिएंट फंड्स जो है वो एलोकेट किया। और last point, measures were taken for the growth of small scale industries. तो ये सब हमने अचीव किया फर्स्ट ईयर प्लान में। अगली वीडियो में हम लोग क्या देखेंगे, सेकंड जो five year plan है वो देखेंगे हम लोग। ऐसे टोटल ट्वेल्थ प्लान है, टोटल five year plan जो हमको वन बाय वन देखना है, और ये इकोनॉमी का बहुत बड़ा पार्ट कवर हो जाएगा इस वीडियो में। मतलब ये जो जितने भी हम लोग वीडियोस देखेंगे ना सिर्फ five year plan के, उसमें भी इकोनॉमी का बहुत ज़्यादा पार्ट हमारा कवर हो जाएगा, ठीक है। Thank you.